ख़बर शुरू करने से पहले देख लीजिए यह वीडियो जुसमें स्मृती रानी एक महिला से भड़ गई है कौन है यह महिला? आखिर क्यों स्मृती रानी उनसे इस तरह से बाते कर रही है? क्यों इस्मृती इस तरह भड़क रही है ये सब कुछ बताएंगे लेकिन पहले देखिए ये वीडियो केंद्रियम मंत्री और अमेठी की सांसद इस्मृती इरानी एक्शन मोड में नजर आ रही है इसमृती अपने संसदिय शेत्र के दोरे पर अमेठी पहुँचे थी शुकरवार को उन्होंने रामदेवपुर गाउं में एक चोपाल लगाई और अपने शेत्र के लोगों से जनसमबात किया उनकी शिकायते सुनी इस दोरार एक बुजूर्ग रिटायर्ड शिक्षक उनके पात पहुचा और उनसे अपना दुखडा सुनाया शिक्षक ने बताया कि जुला विध्याले निरिक्षक डी आई ओएस उनकी बकाया राशी का बुकता नहीं कर रही है वह अपने हग के पैसों के लिए कई महीनों से डी आई ओएस ओफिस के चकर पर चकर काट रहे हैं शिक्षक की शिकायत पर इसमरती इरानी ने महिला डी आई ओएस को कॉल किया इसमरती इरानी ने डी आई ओएस से कहा कि जब आप सांसत से 10 मिनिट से बहत कर सकती हैं तो 72 साल की रिटायर्ट शिक्षक का क्या हाल किया होगा अगर आप मुझे 10 मिनिट का चिना रहे हैं तो शिक्षक का तो क्या हाल करती होंगी इसके बाद इसमती राणी ने कहा कि योगी सरकार भी चाहती है कि लोगों को उनका हक मिलें इसलिए आप रेटायर्ट शिक्षक को उनका हक जल्द से जल्द दीजिए मैं कागर्ष के अगर आपको फेपर और फाइल लाना चुरू करते हैं और अगर यह प्रूव हो गया फाइल पे कि आपे जान दूश्के नहीं कि आदेश के बावजूद आप मुझे बताईए फिर मैं यही कह रही हूँ ना आपसे कि आपसे में आगरे तो यह पीचर्स की ओर्ष हैं आपको भी पताए कि आप यहां धक्के खारा है शिक्षक और अगर आप मुझे दस मिनिट का चुना रहे हूँ है तो शिक्षक का तो क्या हाल करते हैं लिए आप इसी से पता चल जाता है कि अगर आपने सांसद के फोना क्या दस मिन पुझे सिख्षक कितना खराब है यह बता रहे हैं यह उनकों कि गलत चैमी हो रही है बता रहे हैं तो आप इनका तो क्या हाल करते हूँ है और थोड़ी तो दाया क्या उमर है आपकी वहत्तर साल का सिख्षक मेरे सामने खड़ा है आप यांग आफिसर है ना कंपारेटिव दी तो अगर आप सांसद से दस मिनिट तक बहस कर रही हो है तो आपने क्या हाल किया होगा इसके मेरा आपसे विनम्र निवेदन है अमेडी में इसमरती रानी ने राहुल गांगी को उनकी परमपरागत सीट पर हरा कर जीत दर्ज की ती अपने शेत्र की जनता से इसमरती सीधे समवाद में रहती है और जब यह मामला सांसद के सामने आया तो वो भड़क गए इस पूरे मामले में आपके क्या राय है हुआप